मुलायम सिंह यादों के निदन से मायावती हुई दुखी मायावती ने कहा कि मेरी समेंदराय परिवार के साथ है समाजवादी पार्टी के संस्थापक और तीन बार यूपी के मुख्मंत्री रहे मुलायम सिंहादों के निधन पर बसपा सुप्रम मायावती ने गहरा दुख जताया है मायावती ने एक ट्यूट करके मुलायम सिंहादों के परिवार और उसुप चिंतकों के प्रति अपनी समेदनाएं बैक्त की है वहीं ब्यस्प अध्यच्छ मायावती ने आगे लिखा कि समाजवादी पार्टी के वे विर्धिनेतावा यूपी के पूरों मुक्मेंतरी स्री मुलायम सिंहादों जो के आज निधन हो जाने की खबर आती दुखा थे उनके परिवार वासुप चिंतकों के प्रति मेरी गहरी समेदना है कुदरत उन सब को इस दुख का साहन करने की सक्ति दे आपको बता दे कि मुलायम सिंह यादों की 82 साल के उम्र में हुआ निधन मेंदाता स्पताल में सुबा 8 बच के 16 मिनट पर मुलायम सिंह यादों ने लिए अंतिम सास वहीं आपको बताया दे कि राजनीती से जुड़ू ही खबर है आपको बताएं कि धाई दसक के बाद 2019 में लोकसबा चुनाओं में साजा किया था मंच यूपी के सियासत में मुलायम सिंह यादा और मायावती को दसको तक का धुरूओं के तवर पर देखा जाता रहा 2019 को लोकसबा चुनाओं में समाजवादी पाटे और बसपा का गड़बंदन हुआ तो करीब धाई दसक के बाद मुलायम और मायावती ने एक साथ मंच भी साजा किया था कभी एक दूसरे के धूर विरोधी रह दोनों नेताओं के मंच पर यूँ साथ आने से विरोधी हरान थे मायावती ने जनता से मुलायम सिंग्यादों के लिए ओट मांगे थे मंच से दोनों ने एक दूसरे की प्रसंसा भी की थी